इस क्वेश्चन में हमें 529 का स्क्वायर रूट फाइंड करना है बाय डिवीजन मेथड। अब डिवीजन मेथड में हम पहले नंबर को ऐसे लिखते हैं और फिर उसको पेयर्स में डिवाइड कर लेते हैं फ्रॉम द राइट। तो ये एक पेयर बन गया और यहाँ से फाइव ही है। अब हम एक ऐसा नंबर फाइंड करेंगे जिसका स्क्वायर या तो फाइव के इक्वल हो या फाइव से कम हो। तो अब स्क्वायर्स चेक करेंगे तो वन का स्क्वायर वन, टू का स्क्वायर फोर, थ्री का स्क्वायर होता है नाइन। अब यहाँ नाइन फाइव से बड़ा है तो इसको हम नहीं ले सकते, तो हम लेंगे टू स्क्वायर फोर। तो यहाँ टू आएगा, यहाँ टू और यहाँ फोर। अब फाइव से फोर माइनस करेंगे तो हमें वन मिल जाएगा और ये पेयर नीचे आएगा तो ये होगा वन ट्वेंटी नाइन। अब यहाँ आता है इस नंबर का ट्वाइस, तो ट्वाइस ऑफ टू हो गया फोर और उसके आगे हम लगाएंगे एक डैश। अब इस डैश में एक ऐसा नंबर आता है कि अगर इस पूरे नंबर को हम उतने टाइम्स मल्टीप्लाई करें तो या तो हमें 129 मिल जाए या फिर 129 से छोटा कोई नंबर मिल जाए। तो चलो इस डैश में पहले वन पुट करके देखते हैं, तो 41 इंटू वन, फोर्टी वन, ये तो बहुत ही छोटा है। अब चलो 42 इंटू टू चेक करते हैं, तो ये हो गया टू टू ज़ा फोर, टू फोर ज़ा एट, एटी फोर अभी भी छोटा है 129 से। तो अब हम 43 इंटू थ्री चेक करते हैं, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व। अब देखो यहाँ आ गया 129 और यहाँ पे भी 129 है, तो इस डैश में आएगा थ्री, तो ऊपर भी थ्री लिखेंगे और ये हो गया 129। इसको माइनस करेंगे तो हमें ज़ीरो मिल गया। अब हमारा डिवीजन कंप्लीट हो गया और हमारा स्क्वायर रूट हो गया ये number which is 23। Therefore square root of 529 हमें मिल गया 23। Therefore square root of 529 is equal to 23.